हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल Savi's Kitchen में। आजकल मार्केट में बहुत अधिक मात्रा में सारी हरी सब्ज़ी आ रही है, जैसे कि पालक, धनिया, मेथी और सबसे ज़्यादा जो हम यूज़ करते हैं किचन में वो होता है धनिया। और इस टाइम पर धनिया बहुत ही ज़्यादा सस्ता मिलता है, दस रुपये गड्डी मिल जाएगा, लेकिन गर्मियों में ये बहुत ही ज़्यादा महँगा हो जाता है। तो इस वीडियो में आज हम सीखेंगे धनिया को कैसे हम साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। गर्मियों में जब भी आपका पानी पूरी बनाने का मन करे या फिर आपका चटनी बनाने का मन करे तो आप इसको बना सकते हैं, या फिर सब्जी में आपको हरा धनिया डालना हो तो भी आप इसको यूज कर सकते हैं। बिना फ्रिज के हम इसको साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। अगर इस तरीके से धनिए को स्टोर करके रखेंगे तो जो इसकी खुशबू है वो भी बरकरार रहेगी। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर सबसे पहले लेना है धनिया, और धनिए को हमें अच्छे से साफ़ कर लेना है। जो धनिए के अलावा एक्स्ट्रा पत्ते होते हैं, जो गंदे वाले पत्ते होते हैं, उसको हमें साफ़ कर लेना है इस तरह से। और देखिए नीचे की तरफ ज़्यादा होते हैं तो हमें इस तरह से अच्छे से सारे पत्तों को साफ़ कर लेना है। तो इस तरह से हमें सारे धनिए को अच्छे से साफ़ कर लेना है। तो देखिए मैंने यहाँ पर अच्छे से धनिए को साफ़ कर लिया है और धनिए को साफ़ करने के बाद इस तरह से हमें इसको कट कर लेना है। तो इस तरह से हमें जो नीचे वाला हिस्सा है इसको कट कर देंगे और इसको साइड में रख देंगे। आप चाहे तो यहाँ पर इसकी पत्ती पत्ती भी निकाल सकते हैं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो इस तरह से हमें क्या करना है, नाइफ़ की मदद से इसको कट कर देना है और जो नीचे थोड़ा बहुत अगर गंदगी रह गई हो तो उसको भी अच्छे से हमें साफ़ कर लेना है। उसके बाद हमें नाइफ़ लेना है और इस तरह से हमें यहाँ पर इसको बारीक बारीक चॉप कर लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो एक लाइक का बटन है, आप उसे ज़रूर प्रेस करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। और मेरी रेसिपी सबसे पहले देखने के लिए एक बेल आइकन का बटन है, आप उसे ज़रूर प्रेस करें। इससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाएगी। और आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करना ना भूलें। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमें बारीक बारीक धनिया को चॉप कर लेना है और चॉप करने के बाद इसको हमें एक बड़े बर्तन में निकाल लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर धनिया को बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है और अब हमें यहाँ पर लेना है एक बड़ा बर्तन और बड़े बर्तन में हमें इसको निकाल लेना है। इसको हमें सुखाना है। आप चाहे तो इसको धूप में सुखा सकते हैं या फिर आप पंखे की हवा में भी इसको सुखा सकते हैं या फिर आप इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं नॉर्मल, तो भी ये बहुत ही अच्छे से सूख करके तैयार हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको ऐसे ही रूम टेम्परेचर पर सुखा रखा था मतलब कि पंखा भी नहीं चलाया था और ना इसको धूप में सुखाया है। तो इसको सूखने में यहाँ पर दो से तीन दिन लग गए हैं। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा धनिया सूख करके तैयार हुआ है। तो इसी तरह से आप कितना भी धनिया सुखा सकते हैं गर्मियों के लिए और इसको साल भर के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको कोई भी सब्ज़ी बनानी हो उसमें आप इसको डाल सकते हैं, चटनी के लिए यूज कर सकते हैं, कई तरीके से आप धनिया को यूज कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही बढ़िया खुशबूदार हमारा धनिया तैयार होता है और इसको आप गर्मियों में यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से डब्बे में भर कर के रख देना है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और खुशबू भी इसकी बिल्कुल बरकरार रहती है। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको यूजफुल लगे तो अपने सभी दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।